नमस्कार दोस्तों, मैं rajpandey, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आइए जान लेते हैं अभी की latest update के बारे में। अभी की latest update एसएससी और उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की है। एसएससी के द्वारा आज एक कैलेंडर जारी किया गया है, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। Status report of result as on 4 फरवरी 2022। यहाँ पर देखिए नेम ऑफ एग्जामिनेशन लिखा हुआ है कि परीक्षा के संबंध में जानकारी दी गई है कि किस परीक्षा का परिणाम कब तक जारी किया जाएगा, एग्ज़ाम कब होगा, पूरी जानकारी बाकायदा इसमें समझाई गई है। यहाँ पर देखिए आ, रिजल्ट डेट के संबंध में जानकारी दी गई है। यहाँ पर बाकायदा बताया गया है, रिमार्क किया गया है। तो क्या जिस तरह से एसएससी के द्वारा भर्ती परीक्षा कैलेंडर या परिणाम कैलेंडर जारी किया जाता है या मिक्स कंटेंट एसएससी के द्वारा बनाया जाता है जिसमें आपको परिणाम और परीक्षा के संबंध में जानकारी मिलती है, क्या उस तरह से यूपी ट्रिपल एस सी नहीं दे सकता है? दे सकता है, लेकिन यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा भर्ती परीक्षा कैलेंडर जारी किया जाएगा या नहीं जारी किया जाएगा, सभी के जहन में एक सवाल है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं, एसएससी का अलग रुतबा है। एसएससी के द्वारा जो भी कार्य किया जाता है समय से किया जाता है। हाँ, कुछ ऐसी भर्तियां हैं जो लंबित हैं और ज्वाइनिंग तक नहीं हो पाती है, कुछ समय बीत जाता है, लेकिन यूपी ट्रिपल एस सी में पाँच पाँच वर्ष तक भर्तियां लंबित रहती है। तो आपके जहन में एक सवाल होगा, क्या एसएससी की तरह यूपी ट्रिपल एस सी भी भर्ती परीक्षा कैलेंडर जारी करेगा? तो मैं आपको बता दूं, चुनाव से पहले कोई उम्मीद आप मत करिए, जो सच्चाई है मैं आपको बता रहा हूं। तो अभी आपको इंतजार करना है, चुनाव समाप्त होने के बाद 10 मार्च को जो भी रिजल्ट आएगा चुनाव का, जिसकी भी सरकार बनेगी या सरकार रिपीट होती है या कोई नई सरकार आती है, उसके बाद मैं आपको और भी ऑथेंटिक जानकारी देने का प्रयास करूंगा। फिलहाल अभी भर्ती परीक्षा कैलेंडर को लेकर कोई भी चर्चा नहीं है।